हेलो, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? नजरें ये आपकी करने लगी होशियारियां, कहीं कर दे ना ये मेरे लिए दुश्वारियां। हुस्न की बात तो हुस्न ही जाने हैं, रूप के नाज तो रूप ही जाने हैं, सही गलत तो दर्पण जाने हैं, जिस पे गुजरी वो तन जाने हैं। हम दीवाने हो गए हैं आपके, हम तो बस इतना जाने हैं। तू मेरा है सनम, तू ही मेरा हमदम, तेरे संग जीना अब सातों जन्म। आइए अब हम लोग शुरू करेंगे test of divisibility. ठीक, चलिए अब हम test of divisibility शुरू करेंगे, यानी विभाज्यता का नियम, विभाज्यता की जांच। इसमें दोस्तों हम देखेंगे, सीखेंगे कि किससे कटने का क्या रूल है। सबसे पहले katne ka niyam, आप रूल ऑफ टू, दो का नियम, रूल ऑफ टू, दो का नियम क्या होगा, डैश दीजिएगा, लिखिएगा, लिखिएगा, नोट करना है आपको। रूल ऑफ दो नोट करना है। किसी भी संख्या के अंत में, मैं बोलता हूं आपको नोट करते जाना है, ठीक। किसी भी संख्या के अंत में जीरो हो या सम संख्या हो, किसी भी संख्या के अंत में जीरो हो या सम संख्या हो, तो वह पूरी संख्या दो से विभाजित होगी।
<laughs> साथ में चाय पीते, लेकिन अगर चाय पीते तो फिर आप लोग को यहाँ पढ़ा नहीं पाते चेला। आपने फोन किया था जब हम रास्ते में थे, हम निकल दिए थे, हमने तो आपको उस टाइम भी बुलाया था, आप ही लेट किए थे। देखिएगा रूल ऑफ दो है कि किसी संख्या के अंत में जीरो हो या सम संख्या हो, वह पूरी संख्या दो से विभाजित होगी, चाहे वो संख्या कैसा हो क्यों ना हो दोस्तों, लास्ट में कोई सम डिजिट है तो कटेगा ही कटेगा। किसी भी संख्या के अंतिम में अगर जीरो है तो वो भी कटेगा दो से। ये दो से katne ka niyam है, ये दो से katne ka niyam है कि किसी भी संख्या के अंत में जीरो हो या सम संख्या हो, वह संख्या बिल्कुल कटेगी। आगे लिखेंगे rule of five, rule of five लिखिएगा, रूल ऑफ फाइव। अब कहना कि तीन चार का है छोड़ दिए, यही परेशानी है ना आपकी, परेशान मत होइए। सुनिए, एक काम करो, दो का लिखे हो ना तो पहले अब चार के लिखो, पांच को काट दो, चार लिख लो। रूल ऑफ टू हो गया, रूल ऑफ फोर लिखिए। किसी भी संख्या के, किसी भी संख्या का अंतिम दो अंक चार से कटे, किसी भी संख्या का अंतिम दो अंक चार से कटे या उसके अंत में डबल जीरो हो। डबल जीरो का मतलब ये छोटका जीरो आई, डबल जीरो ऐसे ना, डबल का मतलब दो गो जीरो हो अंत में, डबल जीरो का मतलब ये हमरा है। यदि किसी संख्या का अंतिम दो अंक चार से कटे या उसके अंत में डबल जीरो हो तो वह पूरी संख्या चार से विभाजित होगी, तो वह पूरी संख्या चार से विभाजित होगी भाई साहब। लिख लिए हैं, अब चलिए याद हो गया होगा। अब लिखिएगा rule of eight, rule of eight लिखिएगा, किसी संख्या के अंतिम तीन अंक, अंतिम तीन अंक यानी थ्री डिजिट, थ्री डिजिट, किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक आठ से कटे, किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक आठ से कटे या उसके अंत में ट्रिपल जीरो हो, नहीं लगातार तीन जीरो हो, तो वह पूरी संख्या, तो वह पूरी संख्या आठ से विभाजित होगी। कोनो दिक्कत तो ना? नहीं ना? बोलिए ना, है कोई दिक्कत? हाँ, नहीं आ रहा है समझ में? किसी भी संख्या के अंत में तीन गो जीरो है तो ये संख्या आठ से कटना ही कटना है भाई साहब। हम्म, किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक अगर मान लो आठ से कट जाती है तो वो पूरी संख्या आठ से कटेगी, चाहे वो संख्या कितना हो बड़ा क्यों ना हो। चलिए कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छी बात है। दोस्तों हम सीख गए क्या क्या पता है? हम सीख गए दो का नियम, हम सीख गए चार का नियम, हम सीख गए आठ का नियम, याद हो गया। अब आप लिखिएगा रूल ऑफ फाइव, ए पांच का नियम लिखिए। आप तो सीख गए रूल ऑफ टू, दो का नियम सीख गए थे, अब पांच का नियम सीखिए। रूल ऑफ फाइव डैश देकर यहां से लिखना शुरू करिएगा। लिखिएगा किसी भी संख्या के अंत में, हाँ किसी भी संख्या के अंत में, किसी भी संख्या के अंत में पांच हो, क्या हो, पांच हो या जीरो हो, किसी भी संख्या के अंत में पांच हो या जीरो हो, कयो गो जीरो हो उससे कोई दिक्कत ना, एगो रहे चाहे दो गो चाहे पांच गो चाहे आठ गो, अंत में जीरो होना चाहिए। किसी भी संख्या के अंत में पांच हो या जीरो हो तो वह पूरी संख्या पांच से कटेगी। हम्म, वह पूरी संख्या पांच से कटेगी। याद हो गया होगा। आइए अब देखते हैं। अब लिखिएगा रूल ऑफ ट्वेंटी फाइव यानी पच्चीस का नियम। पच्चीस का नियम लिखिएगा, किसी भी संख्या के अंतिम दो अंक, हम्म, किसी भी संख्या के अंतिम दो अंक पच्चीस से कटने पर, किसी भी संख्या के अंतिम दो अंक पच्चीस से कटने पर या उसके अंतिम में डबल जीरो हो, तो वह पूरी संख्या 25 से विभाजित होगी, तो वह पूरी संख्या 25 से विभाजित होगी। न समझ रहे हैं? बिल्कुल समझ रहे होंगे। अब सुनिए, यानी संख्या कितना हूं बड़ा आ जाए उसके अंत में डबल जीरो है तो ये 25 से कटेगा, पक्का कटेगा 25 से। सुनिए, किसी भी संख्या का अंतिम, किसी भी संख्या का अंतिम दो अंक अगर 25 से कट रहा है वह संख्या 25 से कटेगी। पूछा जाए कि 25 से कटेगा कि नहीं कटेगा, सीधे कहिएगा कटेगा, क्योंकि अंतिम का दो अंक 75 है जो 25 से बिल्कुल पूरी तरह विभाजित है भाई साहब, इसलिए 25 से कटेगा। आ रहा है समझ में? अच्छा, आप लोग को फायदा बुझाता है कि नहीं पेड क्लास का? पब्लिकली क्लास और अनलिस्टेड क्लास में अंतर तो है, अंतर बस इस बात का है कि बड़ी इत्मीनान से आप लोग पढ़ने वाले विद्यार्थी यहाँ जुड़े हुए हैं, इत्मीनान से पढ़ते हैं, आराम से हम पढ़ाते हैं, है ना। आइए जरा ध्यान दीजिए। अब लीजिए थोड़ा सा बफरिंग हुआ, ई समस्या है, मजा आता है। अब आइए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक बात जरा बतला दो, बहुत अंतर है। सुनिए, रूल ऑफ 25 हो गया, तो अब रूल ऑफ 125 यानी 125 का नियम। सबसे पहले रूल ऑफ 2 के बाद हम रूल ऑफ क्या पढ़े थे, रूल ऑफ 4 पढ़े थे, फिर रूल ऑफ 8 पढ़े थे, फिर रूल ऑफ 5, रूल ऑफ 25, रूल ऑफ 125। अब 125 का नियम लिख लीजिएगा। किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक, किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक, किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक 125 से कटे या उसके अंत में ट्रिपल जीरो हो, या उसके अंत में ट्रिपल जीरो हो, तो वह पूरी संख्या, तो वह पूरी संख्या 125 से विभाजित होगी। वह पूरी संख्या 125 से, जकरा अंतिम में तीन गो जीरो दिख जाएगा वो संख्या 125 से कटेगा। अब एगो बात हम आपको बता देते हैं, अभी 32 स्टूडेंट देख रहे थे लाइव, अब आ गए 24 स्टूडेंट पर। हो सकता है बफरिंग थोड़ा सा हुआ उनकी वजह से छूट गया होगा, लेकिन कोई व्यक्ति इस वजह से इसको छोड़ दे कि तो बड़ा आसान टॉपिक है। हम्म, चलिए है ना। सुनिए, तो सोचते हैं कि भाई ये तो आसान है, इसको छोड़ देते हैं, तो ये गलती करते हैं। कुछ बातें तो इसमें जरूर होगा, जो बात आप नहीं जानते होंगे वो बात भी हम बताने वाले होंगे। बिल्कुल अभी आपको पता चलेगा लास्ट तक में। आप लोग में से मुझे लगता है कि 60% से ज्यादा स्टूडेंट test of divisibility जानते होंगे, यानी किससे कटने का क्या रूल है ये आप जानते होंगे। बट उनके लिए भी मैं बता दूं, जो जानते हैं ना उनके लिए भी स्पेशल है इस क्लास में। देखिए दोस्तों, दो का नियम था एगो जीरो हो, पांच का भी नियम था अंतिम में एगो जीरो हो, तो जैसा दो का नियम पढ़े वैसा ही पांच का नियम पढ़े। हाँ, दो सम संख्या है तो दो के लिए था कि अंतिम में सम संख्या होगा तो दो से कटेगा। अब पांच सम संख्या ना ना है तो पांच का नियम था कि अंतिम में पांच होगा तो पांच से कटेगा, चाहे जीरो होगा तो जीरो जीरो इसमें भी कॉमन। चार में देखिए, चार में दो कै बार आता है, दो बार आता है, इसीलिए एगो दो पर एक जीरो तो दो गो दो है तो दो जीरो देखना है, यानी कि चार से काटने के लिए अंतिम में दो गो जीरो होना चाहिए। क्या है कि चार में तो दो गो दो होता है, एक दो पर एक जीरो और दो गो दो है तो दो जीरो देखना है। उसी तरह पच्चीस में तो डबल पांच होता है, एगो पांच के लिए एक गो जीरो देखना है, दो गो पांच है तो लास्ट के दो जीरो देखना पड़ेगा। कितना आसानी से याद हो रहा है। आठ में दो के संख्या तीन बार होता है तो अंतिम में तीन जीरो होगा तो आठ से कटेगा। उसी तरह एक सौ पच्चीस में तीन बार पांच होता है, अंतिम में तीन गो जीरो होगा तो एक सौ पच्चीस से कटेगा। बताइए कुछ स्पेशल हुआ कि नहीं हुआ, याद हुआ कि नहीं? जैसा नियम दो का वैसा नियम पांच का, जैसा चार का वैसा पच्चीस का, जैसा आठ का वैसा ही एक सौ पच्चीस का। अब किसी के दिमाग से जाना ही नहीं है। हम जानते हैं दो से katne ka niyam होता है, दो से katne ka niyam होता है अंतिम में एगो जीरो, चार से कटने का अंतिम में दो गो जीरो, आठ में तीन गो दो होता है अंतिम से तीन गो जीरो। उसी तरह पांच वाला का नियम अंतिम में एगो जीरो, पच्चीस वाला में नियम है अंतिम में दो गो जीरो, एक सौ पच्चीस वाला में है अंतिम में तीन गो जीरो, इसमें तीन गो पांच, इसमें दो गो पांच होता है इसलिए दो जीरो, इसमें तीन पांच होता है इसलिए तीन गो जीरो, इसमें तीन गो दो होता है इसलिए तीन जीरो, इसमें दो गो दो होता है इसलिए दो जीरो, एक दो होता है एक zero. Rule, rule of three लिखा जाए, हमने आपको दो के बाद चार, चार के बाद पांच पढ़ा दिया, तीन तो पढ़ाया ही नहीं था। क्यों नहीं पढ़ाया था अभी पता चलेगा आपको। लिखा जाए rule of three, rule of three लिखिएगा, किसी भी संख्या के, ए भाई लिखो ना, किसी भी संख्या के अंकों का योग किसी भी संख्या के अंकों का योग तीन का गुणज हो, किसी भी संख्या के अंकों का योग तीन का गुणज हो तो वह पूरी संख्या, तो वह पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। किसी भी संख्या के अंकों का योग, किसी भी संख्या के अंकों का योग तीन से विभाजित हो तो वह पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। सुनिए ये क्या लिखा दिए हम, मान लीजिए कोई संख्या आपको दिया हुआ है तो इसके अंकों का योग आपको चेक करना है कि तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा। आपको चेक करना है इस संख्या तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा। तो सुनिए, जोड़ के देख लीजिए, जोड़ के देख लीजिए, आठ प्लस तीन प्लस एक प्लस छह प्लस सात, सात छह तेरह, एक चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह आठ कितना पच्चीस, छह सात तेरह, चौदह तीन सत्रह आठ पच्चीस, पच्चीस कटता है, पच्चीस कटता है तीन से, पच्चीस नहीं कटता है, जोड़ के पच्चीस आया ना, ये पच्चीस अंकों का योग, अरे आठ तीन एक छह सात ये सब अंक न है, अंकों का योग तीन से न कटा तो ये संख्या न कटेगा तीन से। हाँ, अगर ये जोड़ के चौबीस आता तब तो कट जाता। बात आ रहा है समझ में? यानी कोई ऐसा वैल्यू आना चाहिए जो तीन से कटने वाला हो, तब संख्या कटेगा। जैसे आप कभी देखते होंगे इक्यावन कट जाता है तीन से, सत्रह तिया इक्यावन, इसीलिए कि इसको जोड़ने पर छह होता है और छह तो तीन से डिवाइड हो ही जाएगा। बात आ रहा है समझ में? अब सुनिए, ऐसे चेक कर लीजिएगा ना, कोई संख्या दिया जाएगा, मान लीजिए एक तीन पांच छह सात आठ ये दिया हुआ है, तो चेक कर लीजिएगा ना, बताइए। हाय हेलो अनमोल जी, बहुत लेट से क्लास कर रहे हैं आज, चेक कर लीजिएगा। लेकिन, लेकिन मेरे भाई अब मुझसे पढ़ रहे हो तो कुछ स्पेशल इसमें भी होना चाहिए ना, ऐसे भी नहीं करना चेक, ऐसे नहीं चेक, चेक करना है, एस एस कर दिए आप लोग, नहीं करना ऐसे चेक। कैसे करना है पता है? ऐसे तो सब लोग चेक करेगा। अरे जब तीन का गुणज ही कटेगा तो तीन से ही कटे वाला छोड़ देना, इसको छोड़ देना, बाकी जोड़ देना। सात एक आठ आठ सोलह, सात एक आठ आठ सोलह, सोलह नहीं कटता है, बात खत्म, नहीं कटेगा। इसमें भी छह छोड़ दो, तीन छोड़ दो, अब जोड़ दो, सात सात चौदह एक पंद्रह, पंद्रह छोड़ दो, खाली बचा आठ, आठ कटता है नहीं कटता है, बताइए। अब आ रहा है समझ में? बताइए, कुछ स्पेशल पता चला? अब आपको बहुत लोग ऐसे करेंगे, मान लीजिए इतना बड़ा दे दिया, इतना बड़ा दे दिया, अब तीन से कटने के लिए सबको जोड़ेगा। अरे तीन से कटने वाला क्या ऐसी ही छोड़ दे रे भाई बा, ऐसी ही छोड़ दो। आ दो आ चार छह, दो आ चार छह छोड़ दिए, आठ सात पंद्रह, हाँ भाई पंद्रह तीन से कटता है, यानी पूरा कट जाएगा तीन से। बात करते हैं, हैं? हो गया ना चेक। <laughs> इसीलिए ना कहे थे test of divisibility तो पढ़बे करते हैं, काम करने का तरीका होता है लोगों का। हम्म, चले आगे। बहुत लोग छोड़ दिए कि तो बड़ा हल्का वाला टॉपिक पढ़ा रहे हैं। अरे हल्का है तो हल्का है तो और हल्का ना हो जाएगा। अब सुनो एक बात, अभी तो स्पेशल बचले है, अभी और सुनो ना। एक बात बताओ, हमने पढ़ लिया दो का नियम, हमने पढ़ लिया तीन का नियम, हमने पढ़ लिया चार का नियम, हमने पढ़ लिया पांच का नियम, रेगुलर में ही सब हो गया। अब हमारे पास बचता है छह, तो हम पढ़ेंगे rule of six, rule of six है ना। अच्छा जितेंद्र एक बार और कहते हैं, मतलब नहीं समझे भाई, नौ तीन एक चार है ऐसे, इस तीन से कटेगा कि नहीं? तो नौ तक कटता है छोड़ देना, तीन तक कटता है छोड़ देना, जोड़ लेना चार एक पांच, पांच नहीं ना कटता है तीन से, यानी ये संख्या नहीं कटेगा तीन से, हम ये कह रहे हैं, ठीक। अब ऐसे भी जोड़ के देखो, नौ तीन बारह, बारह एक तेरह, तेरह चार सत्रह, ना ना कटा, हाँ समझ गए। अब रूल ऑफ सिक्स, छह का नियम पढ़ते हैं हम लोग। लिखिएगा, डैश देके यहां से लिखना शुरू करिएगा। लिखिएगा, यदि कोई संख्या, लिखिए, यदि कोई संख्या दो और तीन, यदि कोई संख्या दो और तीन इन दोनों से कटे, यदि कोई संख्या दो और तीन इन दोनों से कटे तो वह पूरी संख्या छह से कटेगी। यदि कोई संख्या दो और तीन इन दोनों से कटे तो वह पूरी संख्या छह से कटेगी। यदि कोई संख्या दो और तीन दोनों से कटे वह पूरी संख्या छह से कटेगी। अब देखना, छह से katne ka niyam बताया, ये छह का ही दो गो गुणनखंड है ना, दो और तीन, इसी के खंड है, माने इसी के टूटने से आया है दो और तीन। जिसको दो और तीन काट देगा, क्या मेरी बात को सुन पा रहे हैं आप लोग? मेरा बात आप लोग के पास तक पहुंच पा रहा है? जिसको दो और तीन काट देगा, जिसको दो और तीन काट देगा, हाँ, जिसको दो और तीन काट देगा उसको छह भी काट देगा। दोस्तों आप एलसीएम एचसीएफ पढ़ चुके होंगे। अरे दो तीन का एचसीएफ कितना होता है? एक होता है। तो सुनो, यानी दो और तीन का एचसीएफ एक होता है ना, इसीलिए यह ऐसा जोड़ा है जिसको दो भी काटे या तीन भी काटे उसको छह काटेगा। जैसे आप मान के चलो बारह को, आप जानते हो बारह को दो भी काटेगा और बारह को तीन भी काटेगा, इसलिए बारह को छह भी काट देता है। अब तो समझ गए होंगे। एक बात और सीखिए, अगर आप लेके चलिएगा चौदह, तो चौदह को दो काटता है और तीन नहीं ना काटता है, इसलिए छह नहीं काटेगा। छह कहता है कि आए सुनो, तुम दोनों जिसको काटोगे ना, अरे तू हमरे ना बाल बच्चा है, कह रहा है कि तू हमरे ना बाल बच्चा है, तो तू दोनों जकरा काट दोगे ओकरे हम काट सकते हैं। ऐसा नहीं कि एकरा से काटा एकरा से नहीं काटा, तो छह नहीं काटता है। समझ गए? अब देखिए, अब आपको हम एक चीज सिखाते हैं। ये खाली छह का दो तीन वाला जोड़ा कि दो का भी नियम आप जानते हो, दो से कोई संख्या कटेगा इसका नियम जानते हो कि नहीं? अंतिम में सम संख्या हो चाहे जीरो हो। और तीन का भी नियम जानते हो कि उसके अंत में, सॉरी तीन का नियम है कि अंकों का योग तीन का गुणज हो। जैसे मान लो तीन चार सात छह इतना मैंने लिख दिया, यह संख्या छह से कटेगा कि नहीं ये चेक करने के लिए अंतिम में सम संख्या है तो दो से कट जाएगा, दो से क्लियर है। और तीन से कटेगा कि नहीं, छह को हटा दिए, तीन को हटा दिए, सात चार ग्यारह हुआ रे भाई, ग्यारह न कटता है तीन से, इसीलिए यह संख्या नहीं कटेगा छह से, ये छह से नहीं कटेगा, हो गया चेक। बात करते हैं, आ गया समझ में? अब देखिए, अब देखिए, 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 अब आपसे पूछ दे कि बारह से katne ka niyam होगा, तो इसका दूगो गुणनखंड दो तिहाई छह पूर रहा था ना, इसका तो छह दूना बारह भी पूरेगा, चार तिहाई बारह भी पूरेगा। क्या ऐसा कहा जा सकता है जिस संख्या को छह और दो दोनों काटेगा उस संख्या को बारह काट देगा? क्या ऐसा कहना सही होगा या नहीं? मुझे बताओ, मुझे बताओ भाई, जल्दी बताओ कमेंट करके, क्या ऐसा कहना सही होगा कि नहीं? ऐसा कहना सही होगा कि नहीं? नहीं, क्योंकि यहां मैंने बताया था दो तीन का एचसीएफ कितना आता है एक, लेकिन छह दो का एचसीएफ कितना आएगा दो, इसीलिए गलत हो जाएगा। एचसीएफ एक वाला होना चाहिए। यही चीज तो सीखना है अब। लेकिन चार और तीन वाला जोड़ा सही हो जाएगा, क्योंकि चार तीन का एचसीएफ, एचसीएफ एक आता है। वैसा ही इसका दो गुणनखंड लीजिएगा, जिन दोनों गुणनखंड का मौसा एक होगा वही गुणनखंड सही होगा। यानी जिस संख्या को चार और तीन काटेगा उसी संख्या को बारह काटेगा। अगर आप इसको कहेंगे तो देखिए हम एग्जाम्पल के लिए चेक करते हैं, छह, छह को बारह काटेगा, छह को बारह काटेगा, बताइए छह को बारह काटेगा नहीं काटेगा? काहे? छह को तो छह काट दे रहा है, दो भी काट दे रहा है, तब बारह काहे ना काटा? मामला फंस गया कि नहीं? लेकिन देखिए, लेकिन देखिए कोई ऐसा संख्या ले लीजिए, जैसे छह लेते तो छह को तीन काट रहा है, चार नहीं ना काट रहा है, इसलिए बारह नहीं काटा। अगर कोई ऐसा संख्या लीजिए जो चार से भी कटे और तीन से भी कटे, तो आप ले सकते हैं चौबीस ले सकते हैं, बारह ले सकते हैं। चार से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, इसलिए बारह से भी कटेगा। ये चार से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, इसलिए बारह से भी कटेगा। आ गया समझ में? बात आ गया समझ में आप लोग को? बताइए, बोलिए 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 जल्दी। अ छत्तीस का भी बताएंगे, पहले ही बताओ ना, ये समझ में आया? हम्म, हम्म, एक बार और कहता है मौसा बनावे आता है, मौसा मौसा बनावे आता है। दो आ तीन का मौसा कितना होगा? हम आपसे पूछेंगे दो तीन का एचसीएफ कितना होगा, आता है ना? ना बोलिए ना, आता है कि मौसा भूल गए तब तक? दो आ तीन का एचसीएफ कितना होगा? एक होगा। हाँ, अब पांच आ तीन का एचसीएफ कितना होगा बोलिए? पांच तीन का एचसीएफ कितना होगा?
एक होगा। अब बताइए चार छह का एचसीएफ कितना होगा? चार छह का एचसीएफ कितना होगा? दो होगा, बिल्कुल। अब आ जाइए, अब आ जाइए। तो दोस्तों जब कभी मान लो, अभी अठारह नहीं, अभी आपको हम सिखाते हैं, आपसे पूछा जाए कि पंद्रह से katne ka niyam क्या होगा, रूल ऑफ, रूल ऑफ फिफ्टीन, तो पंद्रह से katne ka niyam क्या होगा? तब पंद्रह को ऐसा दो गुणनखंड तोड़ लो जिसका एचसीएफ एक हो। तब पंद्रह कैसे तोड़ोगे? तीन पचे पंद्रह, इसका एचसीएफ एक हो गया ना। तो तीन का भी नियम जानते हो, तीन का भी नियम जानते हो, अब पांच का भी नियम जानते हो कटने का। तो जे संख्या तीन से भी कटेगा, पांच से भी कटेगा, वह संख्या पंद्रह से कटेगा। हाँ, अब सुन लो, आपसे पूछा जाए रूल ऑफ ट्वेंटी क्या नियम होना चाहिए, बीस का क्या नियम होना चाहिए, बीस का क्या नियम होना चाहिए? चार पांच, बिल्कुल। कुछ लोग तो दस दूना बीस भी तोड़ देंगे, लेकिन इसका एचसीएफ एक ना ना होगा, इसलिए गलत। चार पांच में तोड़ेंगे क्योंकि इसका एचसीएफ एक होगा। जो संख्या चार से भी कटेगा, पांच से भी कटेगा, वो बीस से पक्का कटेगा। चारों से katne ka niyam जानते हैं आप, आप पांचों से जानते हैं। अब सुनिए, हम आपसे पूछेंगे रूल ऑफ अठारह बताइए, अठारह का क्या नियम होना चाहिए, अठारह का क्या नियम होना चाहिए बताइए पहले। कोई संख्या अठारह से कटे उसका क्या नियम? कुछ लोग कहेंगे दो नौ अठारह, कुछ लोग तीन छह के अठारह बोल सकते हैं। बताइए कौन सही हो रहा है? कुछ लोग छतरी अठारह कह रहे हैं, कह रहे हैं ना, इसका एचसीएफ एक होगा इसलिए सही होगा। अरे तीन छह नहीं होगा, तीन छह एचसीएफ तीन हो जाएगा ना, ये गलत, बिल्कुल सही आ रहा है समझ में। अब रुकिए ना, रुकिए ना, अभी रगड़ देंगे रगड़। रूल ऑफ अठारह, अठारह हो गया। आप हमें चौबीस का बताइए, चौबीस का क्या नियम होना चाहिए, चौबीस का क्या नियम होना चाहिए?
चौबीस का क्या नियम होना चाहिए? आठ तीन, क्या बात है। आठ तिरी चौबीस, छह चक्के भी चौबीस और बारह दूना भी चौबीस होता है। लेकिन यही सही होगा क्योंकि इसका एच सी एफ एक होगा, और इसमें तो एच सी एफ दो हो जाएगा, इसमें भी दो हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। तो जिस संख्या को आठ भी काटेगा, तीन भी काटेगा, उसी को चौबीस काटेगा। आठ का नियम आप जानते हैं कि अंतिम का तीन अंक आठ से कटना चाहिए और या अंतिम में तीन जीरो होना चाहिए। और तीन का भी नियम आप पढ़ चुके हैं, अंकों का योग तीन का गुणज होना चाहिए। नहीं पढ़े हैं? पढ़ चुके हैं ना? बोलिए। अब बढ़ते हैं, रुकिए, टाइम मत देख के आज पढ़िए। अब बताइए रूल ऑफ छत्तीस का नियम बताइए, बताइए छत्तीस का। नौ चौके छत्तीस, नौ चार का मसा एक होगा। क्या बात है, सीखे कि नहीं सीखे? अब तक गर्दा उड़ा दीजिएगा, हम आपसे कहेंगे ए भाई बा रूल ऑफ छियासठ क्या होगा? कोई संख्या छियासठ से कट रहा है, क्या होगा? नहीं कह सकते? ग्यारह छह के छियासठ कहेंगे ना? क्या बात है, बताइए। अब कुछ कहने वाला बात है, सीख गए? अब लग रहा है भरोसा खुद पर हो रहा है, हिम्मत। बाईस तीन छियासठ भी चलेगा, बाईस तीन का एच सी एफ एक है, होगा। खुद पर यकीन है ना? सिखा रहे test of divisibility में कुछ स्पेशल, बिल्कुल ना। अब चलिए, अब यहां बात करते हैं, हमें सीखना है अब rule of nine. Rule of nine. Like कब करिएगा? लाइक लाइक कब करिएगा? लिखिए रूल ऑफ नाइन लिखिए। <laughs> चलिए, रूल ऑफ नाइन लिखा जाए, लिखिएगा किसी भी संख्या, ए, किसी भी संख्या के अंकों का योग नौ का गुणज हो, किसी भी संख्या के अंकों का योग नौ का गुणज हो तो वह पूरी संख्या नौ से विभाजित होगी। किसी भी संख्या के अंकों का योग नौ का गुणज हो तो वह पूरी संख्या नौ से विभाजित होगी। किसी भी संख्या के अंकों का योग नौ का गुणज हो तो वह पूरी संख्या नौ से विभाजित होगी। किसी भी संख्या का योग नौ का गुणज हो, मतलब तीन छः सात आठ नौ ऐसे मैंने लिख दिया, तो नौ से कटेगा कि नहीं? तीन छः नौ कट गया, नौ कट गया, आठ सात पंद्रह हुआ जोड़ के, नहीं कटेगा, नहीं कटेगा ये संख्या। अगर इसको लेके चले, हाँ नौ कट जाएगा, सात आ दो नौ कट जाएगा, यानी कट जाएगा नौ से, ये ये वाला कट जाएगा। ऐसे चेक होता है। बफरिंग हुआ था ना, फिर कॉल आ गया था। चलिए यहां तक ठीक है। अब लिख लीजिएगा रूल ऑफ इलेवन, ग्यारह का नियम। जी के आज नहीं चला रे भाई। ग्यारह का नियम लिखिएगा, रूल ऑफ इलेवन। लिखेंगे किसी भी संख्या, किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव नंबरों के योग का अंतर, किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव नंबरों के योग का अंतर जीरो हो, या ग्यारह का गुणज हो, किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव नंबरों के योग का अंतर जीरो हो या ग्यारह का गुणज हो तो वह पूरी संख्या, तो वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव नंबरों के योग का अंतर जीरो हो या ग्यारह का गुणज हो तो वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। जैसे मान लो सात तीन छह चार ऐसे मैंने लिखा है, ठीक। अल्टरनेटिव नंबर के योग का अंतर का क्या मतलब होता है? अल्टरनेटिव नंबर के योग, ये लीजिएगा तो इसको छोड़िएगा, इसको लीजिएगा, ये हुआ अल्टरनेटिव। एक को लेना एक को छोड़ना, एक को लेना एक को छोड़ना, ये अल्टरनेट लेना हुआ। सात और तीन जोड़ लो कितना आता है दस। अब बाकी इसको इसको ये दोनों अल्टरनेट हुआ, छह और चार दस, इसको घटा देना। अल्टरनेटिव नंबर का योग, अल्टरनेटिव नंबर का योग का अंतर देखना, जीरो आया क्या? हाँ जीरो आ गया, ये कट जाएगा ग्यारह से, ये ग्यारह से कट जाएगा। चाहे यहां पर जीरो के जगह ग्यारह आता, बाईस आता, तैंतीस आता, छियासठ आता, चौवालीस आता, पचपन आता, सब कटता। अगर ऐसा आता तब जीरो के जगह। इसलिए मैंने लिखा है किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव नंबरों के योग का अंतर जीरो हो या ग्यारह का गुणज हो, वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। अब आपको हम पूछेंगे कि कौन ये संख्या ग्यारह से कटेगा कि नहीं। तीन चार पांच छह सात, मान लीजिए इतना तक लिख दिए, ये ग्यारह से कटेगा कि नहीं इसे हमें चेक करना है। तो तीन आ पांच आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह आ चार आ छह दस, पंद्रह में से दस गया पांच, नहीं कटेगा। यहां जीरो आना चाहिए था, नहीं तो ग्यारह नहीं तो बाईस, तब कटता, ये नहीं कटेगा। क्लियर है? क्लियर? किसी को भी चेक कर दोगे ना अब आप लोग। आठ तीन सात पांच चार, चलो दो, हमें चेक करके बताइए ये कटेगा कि नहीं कटेगा ग्यारह से। ये ग्यारह से कटेगा कि नहीं कटेगा जरा बताइए चेक करके।
ओहो आसमान वाले जमी पर उतर के दे, ओ आसमान वाले जमी पर उतर के दे, होती है क्या जुदाई कि तू भी बिछड़ के देख। ओ आसमान वाले जमी पर उतर के दे। नहीं कटेगा, चलिए, क्योंकि आठ सात पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, तीन आ पाँच आठ, आठ आ दो दस, उन्नीस में से दस गया नौ, नहीं कटेगा। क्या बात है। वो आसमान वाले जमी पर उतर के देख, होती है क्या जुदाई तू भी बिछड़ के देख। तू भी तो देख दुनिया में दर्दों का सिलसिला, गम की तरफ से रब मेरे तू भी तो दिल मिला। आइए जरा ध्यान दीजिएगा। अब क्या करना है, अब लिखिएगा रूल ऑफ सेवन बताइए। बिल्कुल रूल ऑफ सेवन, आ दस से घटे के तो नियम बतावे के जरूरी नहीं है, हाँ ग्यारह जानिएगा। रूल ऑफ सेवन लिखिएगा, इस पर क्वेश्चन क्या आएगा लिखिएगा। एक ही अंकों से, एक ही अंक का, ऐसे लिखिएगा, एक ही अंक का छह बार, एक ही अंक का छह बार या छह के गुणज में प्रयोग करके, एक ही अंक का छह बार या छह के गुणज में प्रयोग करके कोई संख्या बना हो तो वह पूरी संख्या एक ही अंक का छह बार या छह के गुणज में प्रयोग करके कोई संख्या बना हो तो वह पूरी संख्या तीन सात ग्यारह तेरह इक्कीस एवं सैंतीस से पूर्णतः विभाजित होगी।
एक ही अंक का यूज छह बार हो जाए, जैसे रहेगा दूध का यूज छह बार पूछ देगा आपको, चार गो ऑप्शन देगा, एक बार दो का यूज पांच बार दे देगा, कोई ऑप्शन में चार है भाई सात बार रह जाएगा, लीजिए तीन तीन छह एक सात बार ऐसे दे देगा, कह देगा कौन सी संख्या सैंतीस से कटेगी। अब रूल नहीं जानिएगा, सैंतीस से भाग देते देते दिमागे खराब हो जाएगा। सैंतीस से भाग देने पर कौन कटेगा? अरे जे छह बार होगा, नहीं तो बारह बार होगा, ना तो अठारह बार होगा, वह कटेगा। बात करते हैं छह बार या छह के गुणज में प्रयोग हो, यानी लगातार दो छह बार या बारह बार या अठारह बार ऐसे रहेगा तो तीन सात ग्यारह तेरह इक्कीस एवं सैंतीस से कटेगा। आ गया है समझ में? बोलिए ना, आ गया है? बताइए। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट नोट्स लिखिए, स्टार दीजिएगा कॉपी पर, स्टार सबसे इंपॉर्टेंट, द एंड। चलते चलते मेरा ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, चलते चलते। बाय, गुड नाइट, मिलते हैं कल। लाइक कर दीजिएगा।